एक बार फिर से आप सबका स्वागत है SINGH AUTO ZONE के नए एपिसोड में। दोस्तों, भारत में कई बड़ी ऑयल कंपनीज है like Bharat Petroleum, Hindustan Petroleum, ONGC, GAIL, Essar, Reliance. लेकिन जब हम बात करते हैं अल्टरनेट फ्यूल की या फ्यूचर battery टेक्नोलॉजी की, फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी की, तो सिर्फ एक कंपनी का नाम आगे निकल कर आता है, वो है हमारी अपनी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड। सभी तरह जो मैंने ऊपर बात की है, चाहे वो battery टेक्नोलॉजी हो, फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी हो, अल्टरनेट फ्यूल हो, इन सभी में इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन बाकी सभी कंपनी से बहुत आगे चल रही है। और आईओसी से जुड़े तीन इंपॉर्टेंट अपडेट आपके साथ शेयर करता हूँ। उससे पहले थोड़ा सा आईओसी के बारे में जान लेते हैं, कंपनी कहाँ स्टैंड करती है। सबसे पहले इसको 1959 में इस कंपनी को स्टार्ट किया गया था। दिल्ली बेस्ड हेडक्वार्टर है इनका। अगर हम ग्लोबल की बात करें तो एटी एट्थ पोजीशन लार्जेस्ट कंपनी है iocl, और तकरीबन 28 बिलियंस, 28 बिलियन डॉलर का टर्नओवर है इस कंपनी का, और तकरीबन 3500 से ज़्यादा एम्प्लॉय इस कंपनी में काम करते हैं। अब बढ़ते हैं अपडेट की तरफ। पहला अपडेट है, और दोस्तों इस अपडेट से पहले एक बड़ा सा थम्स अप है iocl के लिए। जैसे कि मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुका हूँ, कर चुका हूँ कि इंडियन कॉरपोरेशन का ने ज्वाइंट वेंचर किया था Israel battery technology company Phinergy के साथ मिलकर दोनों डेवलप कर रहे हैं, डेवलप हो चुकी है, टेस्टिंग कर रही है उस एल्यूमिनियम एयर बैटरी है, जिसको एल्यूमिनियम एयर बैटरी या मेटल एयर बैटरी भी कह सकते हैं। टेस्टिंग चल रही है महिंद्रा एंड महिंद्रा का जो ईट्रियो electric थ्री व्हीलर है उस पर इसकी टेस्टिंग चल रही है। I think कुछ उसके रिजल्ट से जुड़ा अपडेट नहीं आया है, बट मेरा मानना है कि ये काफ़ी सक्सेस रहा है। इसीलिए जो अपडेट है कि इस ज्वाइंट वेंचर के थ्रू ये फाइनल हो चुका है कि एक गीगा स्केल का electric vehicle battery plant Phinergy के साथ मिलकर आईओसी लगाएगा। और अभी प्लांट की लोकेशन फाइनल नहीं है, कुछ भी अपडेट इससे जुड़ा आएगा आपके साथ शेयर करूंगा। दोस्तों इस battery टेक्नोलॉजी में एल्यूमिनियम प्लेट को बैटरी में लगाया जाता है और उससे ओवरऑल काफ़ी अच्छी रेंज मिलती है। एक बार जब पूरा यूज़ हो जाती है प्लेट, फिर दोबारा से उसको आप नई प्लेट लगाकर आगे अच्छी खासी रेंज मिलती है। और सबसे बड़ी बात है कि जो एल्यूमिनियम एयर टेक्नोलॉजी है ये भारत के लिए सूट करती है टेक्नोलॉजी, क्योंकि ईजिली और चीपली एल्यूमिनियम भारत में अवेलेबल है। और ऑलरेडी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन का कई ऑटो कंपनीज के साथ, ओईएम के साथ इस बैटरी प्लांट को लेकर बातचीत चल रही है। तकरीबन 400 करोड़ इस प्लांट को सेटअप करने पर इन्वेस्ट करने की प्लानिंग है। अब बढ़ते हैं दूसरे अपडेट की तरफ। अल्टरनेट फ्यूल की बात कर रहे हैं हम, एथेनॉल की बात करेंगे दोस्तों। आईओसी ने बिल्कुल फाइनल किया है कि तेलंगाना में वो दो एथेनॉल प्लांट लगाएंगे। तेलंगाना में 600 करोड़ की इन्वेस्टमेंट की जाएगी। तो तकरीबन हर रोज 5 लाख लीटर एथेनॉल प्रोड्यूस किया जाएगा।
आईओसी शुरू से ही ये अचानक ऐसा नहीं हो कि सभी कंपनियों से आगे निकल गई, उसका बड़ा रीज़न है कि शुरू से ही आर एन डी पर काफ़ी इन्होंने इन्वेस्ट किया है, खर्चा किया। ऑलरेडी इनका फरीदाबाद में आर एन डी सेंटर है, लेकिन अब एक और नया high end full of technology एक नया आर एन डी सेंटर वो सेटअप करना चाहते हैं। 2023 तक उसको स्टार्ट करना चाहते हैं। तकरीबन 2000 करोड़ इन्वेस्ट करेंगे इस आर एन डी सेंटर पर। और आईओसी का जो फोकस है आगे चलकर बिल्कुल biofuels, hydrogen fuel cell technology, energy storage, electric battery technology और कार्बन कैप्चर टेक्नोलॉजी जैसा पर इनका फोकस रहेगा। बढ़ते हैं तीसरे अपडेट की तरफ। इंडियन कॉरपोरेशन ने हाल में एक ज्वाइंट वेंचर किया है, हाथ मिलाया है Norway based green state Norway company के साथ मिलकर दोनों ही जो हाइड्रोजन फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी पर काम करेंगे। जैसे इसमें फ्यूल सेल जो टेक्नोलॉजी को डेवलप करना है, जो हाइड्रोजन स्टोरेज से जुड़े जो इंपॉर्टेंट इशू है उस पर मिलकर ये कंपनीज काम करेगी। दोस्तों जानते हैं कि ऑलरेडी आईओसी ने न्यू दिल्ली में 50 हाइड्रोजन एच सी एन जी 50 बसों को उस पर ट्रायल चल रहा है और इवन आप जो सुप्रीम कोर्ट है वो भी इस ट्रायल पर कड़ी नज़र रख रहा है। इस एच सी एन जी में दोस्तों 15% हाइड्रोजन को स्पाइक किया जाता है सी एन जी के अंदर, जिससे हम सब जानते हैं कि हाइड्रोजन का तो कोई पोल्यूशन नहीं है, तो ऐसे में पोल्यूशन लेवल काफ़ी डाउन आ जाता है अगर हम एच सी एन जी इन बसेज में इस्तेमाल कर रहे हैं। कमाल की बात है दोस्तों कि जितने भी अपडेट मैं आपके साथ शेयर करता हूँ टाइम टाइम, वो सभी आईओसी के साथ जुड़े होते हैं, लेकिन बाकी कंपनीज से कुछ ज़्यादा अपडेट नहीं आ रहा है। ना ही वो आर एन डी पर इतना इन्वेस्ट कर रहे हैं, ना ही फ्यूचर टेक्नोलॉजी पर। ऐसा नहीं है कि पैसे की कमी नहीं है दोस्तों, पैसे की कमी बिल्कुल उन कंपनीज के पास भी नहीं है, लेकिन एक सोच होती है, प्लानिंग होती है, उस चीज़ की कमी है। जो मैनेजमेंट है उसमें इस चीज़ को आगे लेकर चलने की, आगे एक कदम खुद आगे रखने की जो कमी होती है वो इन कंपनीज में देखी जाती है। लेकिन आईओसी, अगर मैं इनके आर एन डी के जो इनके डायरेक्टर हैं मिस्टर एस एस वी रामकुमार, उनको बड़ा बड़ा थम्स अप यहाँ हम करते हैं कि वो बिल्कुल इस चीज़ पर उनका सबसे ज़्यादा फोकस रहता है। यही रीज़न है कि आज आईओसी बाकी सभी कंपनी से आगे निकलती दिखाई देती है। तो एक बार फिर से थम्स अप है। ओवरऑल आपका क्या कहना है इस अपडेट के बारे में और आपके क्या विचार है iocl के बारे में, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के बारे में, अपने कमेंट ज़रूर ज़रूर शेयर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।